नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल divya astro में। आज के इस वीडियो में मैं आपको सुनाऊंगी तुलसी माँ की कहानी। एक ब्राह्मण और एक ब्राह्मणी थे। उनकी कोई संतान नहीं थी। वह संतान के ना होने के दुख में बहुत ही चिंतित रहते थे। ब्राह्मण सुबह रोजाना नदी में स्नान करने जाता और वापस घर आकर खूब पूजा पाठ करता। एक दिन ब्राह्मण नदी पर गया, स्नान संध्या की, फिर जाने लगा तो पीछे से किसी ने आवाज दी, बाबा बाबा मैं भी आऊं। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहां कोई नहीं था। वह फिर से चला और फिर से आवाज आई, बाबा बाबा मैं भी आऊं। उसने कहा, कोई दिखता तो नहीं है। और फिर वह बोला कि भाई भूत प्रेत हो तो मत आना, कोई देव हो तो आना। इतने में पांच वर्ष की एक कन्या आई और बोली, बाबा मैं आपके घर आऊं। उसने उसकी अंगुली पकड़ाई और उसको घर ले आया। घर आने पर उसकी स्त्री बोली, यह कन्या किसकी है? तो वह कन्या बोली, माँ मैं तेरी ही हूँ। उसने ब्राह्मण से पूछा, क्या बात है? ब्राह्मण ने सारी बात बता दी। उन दोनों ने उसे बेटी कह के पुकार लिया और उसे बेटी स्वीकार किया। वे दोनों पति पत्नी बहुत खुश हुए और आपस में उन्होंने बातचीत की कि इसका नाम क्या रखें। ब्राह्मण बोला, इसका नाम तुलसी रख देते हैं, यह हमारे आंगन की तुलसी है। अब तुलसी खेलने कूदने लगी। माता पिता भी उसे बहुत प्यार करते थे। वह बड़ी हुई तो शादी के योग्य हो गई। माता पिता चिंता करने लगे तो तुलसी बोली, आप मेरी चिंता मत करो, मुझे तो स्वयं भगवान श्री कृष्ण लेने आएंगे, आप तो बस शादी की तैयारियां करो। शादी का मुहूर्त निकला। कार्तिक सुदी एकादशी के दिन तुलसी की शालिग्राम के साथ शादी हुई और तुलसी जाने लगी। उसके माता पिता रोने लगे, बेटी हम तुम्हें कहाँ लेने आएंगे? जब कभी तुम्हें लाना होगा तब हम तुम्हें कहाँ से लेकर आएंगे, हमें तो कोई अता पता भी नहीं पता। तब तुलसी ने कहा, माता पिता आप मेरी चिंता मत करना, मेरा ससुराल द्वारका धाम है, आप जब याद करोगे मैं तभी आ जाऊंगी। आप घर में तुलसी लगाना, उससे मन की शांति होती है, घर की शुद्धि होती है। आंगन की तुलसी को आप सदा रखना, उसकी पूजा अर्चना करना। तो हे जय तुलसी माँ, जैसे आपने ये ब्राह्मण और ब्राह्मणी के साथ दया भाव रखा, वैसा ही आप सबके साथ दया भाव रखना, मन की शांति रखना, घर की शुद्धि रखना। जय हो तुलसी मैया की जय हो।